नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। मैं मिस्टर टी आर नायक आप सभी का commando Raju Marwadi YouTube channel पर तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो प्यारे साथियों, आज के सेशन में हम बात करेंगे राजस्थान के जो प्रमुख lok devta साथियों, उनमें से हमारे हैं जो कि रामदेव जी के बारे में बात करने वाले हैं। यानी इससे पहले साथियों हम लोग हैं जो कि तेजा जी और मांगलिया मेहा जी, पाबू जी, हड़बू जी है जो कि साथियों उन पे वीडियो हम लोग बना चुके हैं साथियों। आप लोग वो हमारे इस YouTube channel commando Raju Marwadi की प्लेलिस्ट में जाके है जो कि साथियों rajasthan gk की प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं। अब मेरा कहने का मतलब ये है साथियों कि आप लोग अगर राजस्थान के अंदर किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं और अध्यापक भर्ती परीक्षा आपके first grade, second grade, REET है जो कि थर्ड ग्रेड साथियों, उनके बारे में अगर तैयारी कर रहे हैं, उनके से संबंधित आपको अगर कंटेंट चाहिए तो आप लोग है जो कि हमें फॉलो कर सकते हैं commando Raju Marwadi YouTube channel पर साथियों। rajasthan gk, इंडिया gk है जो कि साथियों आप सभी के लिए अलग अलग से साथियों प्ले लिस्ट बनी हुई है, वहां से आप लोग है जो कि तैयारी कर सकते हैं। अब बात करते हैं साथियों rajasthan gk की, तो वहां पे कई सारे जो टॉपिक्स हैं साथियों उसको मैं कवर कर चुका हूं। जैसे आपका राजस्थान का एकीकरण हो गया साथियों, एक वीडियो में आपको पूरा मिलेगा। और फिर बात करते हैं राजस्थान के अंदर साथियों जो महत्वपूर्ण क्या बोलते हैं उसको साथियों वाद्य यंत्र, वो हम लोग है जो कि बात कर सकते हैं। पूरा तीन घंटे का एक वीडियो के अंदर है जो कि साथियों कंप्लीट किया है। राजस्थान के साथियों लोक देवताओं को हम लोग है जो कि साथियों अलग अलग टॉपिक्स के अंदर कवर कर रहे हैं। बाकी जो लोक देवी है साथियों उनको एक ही वीडियो के अंदर तीन घंटे के वीडियो में हम लोगों ने कवर किया है, तो आप लोग वहां जाके देख सकते हैं साथियों। उसी हिसाब से है जो कि अन्य कुछ वीडियो हम लोगों ने बनाए साथियों, जैसे आपके दुर्ग हो गए, और इस हिसाब से है जो कि आप लोग वहां जाकर के है जो कि वीडियो देख सकते हैं। फिर बात करते हैं साथियों यहाँ पे आज पढ़ेंगे साथियों रामदेव जी के बारे में। तो किसी भी प्रकार की आपको, यानी मेरा कहने का मतलब यह साथियों कि आपको यहाँ पे किसी भी प्रकार से जो टॉपिक आप पढ़ते हो उसके अंदर है जो कि साथियों एक भी प्रश्न, यानी जिस टॉपिक से प्रश्न आना है एग्जाम के अंदर, तो हमारे यहाँ से पढ़ लिया तो कंटेंट यानी पॉइंट एक भी बाहर से नहीं आएगा। हम साथियों जो स्टडी मटेरियल तैयार करते हैं साथियों कई सारी जगह से हम लोग बात कर सकते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं रिसर्च करके उस वीडियो को है जो कि हम लोग तैयार करते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के साथियों सेशन को स्टार्ट करते हैं। चलिए साथियों आप लोग है जो कि हमारे साथ में इसी तरह से बने रहना साथियों, और अगर हो सके तो आप लोग सेशन को है जो कि शेयर कर सकते हैं। चलिए साथियों देखते हैं, सबसे पहले बात करेंगे साथियों तो आपके जो lok devta रामदेव जी के बारे में हम पढ़ेंगे साथियों। तो ये आपके पंच पीरों में से साथियों है। क्या साथियों? पंच पीर जो है साथियों उनमें से है। पांच पीर कौन कौन से साथियों उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे साथियों तो रामदेव जी का साथियों पहले जो जन्म स्थान, जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, इनका मेला कहाँ लगता है, इनके माता पिता के बारे में हम बात कर लेते हैं साथियों, और उनकी जीवनी के बारे में शानदार तरीके से डिस्कस करेंगे। और साथियों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि जो मेन कंटेंट क्या होता है साथियों, एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण कंटेंट बनता है उनके बारे में ही हम लोग थोड़ी बात करेंगे। बाकी साथियों अनावश्यक बात यहाँ पे नहीं करेंगे साथियों कि वो कितनी उम्र में खत्म हुए, उनकी पत्नी मतलब उनके मतलब ऐसा करके जो कब कब खत्म हुए, कहाँ हुए, कैसे हुए, मतलब ज़्यादा साथियों हम बात कर सकते हैं। एक तो आ, उनका जन्म स्थान पूछ सकते हैं, जन्म पूछ सकते हैं कब हुआ, और उनका मेला कब भरा, ये सब पूछ सकते हैं। और हम बात करें साथियों तो आ, लोकल पे अगर बात करें साथियों सामान्य जानकारी के अनुसार तो उनके माता पिता के बारे में जानकारी करेंगे, या फिर साथियों अगर आ, किसी ने कोई रचना भी की है, किसी ने कोई आ, बात कर सकते हैं, कोई अच्छा कार्य किया है तो उसके बारे में हम बात कर सकते हैं। चलिए खैर बात करते हैं साथियों रामदेव जी के बारे में। lok devta, राजस्थान के lok devta किसके बारे में बात करेंगे साथियों? रामदेव जी के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे साथियों? रामदेव जी के बारे में। चलिए तो अब हम बात करें साथियों तो इनका जो जन्म है वो कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था साथियों, और किन किस वंश के अंदर साथियों इन्होंने जन्म लिया था साथियों। तो रामदेव जी है जो कि साथियों, रामदेव जी ने तंवर वंश में जन्म लिया था। किस वंश में दोस्तों? तंवर वंश में, तंवर वंश में जन्म लिया था। जन्म कब होता साथियों इनका? जन्म कब हुआ था साथियों? भाद्रपद। जन्म कब हुआ साथियों? भाद्रपद शुक्ल पक्ष की द्वितीया को, शुक्ल द्वितीया को, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को इनका जन्म हुआ था साथियों, जिसको साथियों हम कह सकते हैं बाबेरी बीज भी कहा जाता है। बाबेरी बीज, जिसको बाबेरी बीज भी कहा जाता है साथियों। अब बात कर सकते हैं बाबेरी बीज क्यों कहा जाता है साथियों, क्योंकि हम बात कर सकते हैं इनका जो जन्म कहाँ पे हुआ था। चलो थोड़ा बात कर लेते हैं, उसके बाद में मैं समझाऊंगा साथियों बाबेरी बीज के बारे में। इनका जन्म है जो कि साथियों आपके बाड़मेर जिले के अंदर साथियों शिव तहसील पड़ती है। गांव के अंदर बात करें साथियों तो आपके जो कि उंडू कश्मीर गांव के अंदर है जो कि इनका जन्म हुआ था। उंडू कश्मीर, उंडू कश्मीर जो कि साथियों उंडू कश्मीर गांव पड़ता है, उंडू कश्मीर, उंडू कश्मीर गांव, तहसील शिव तहसील। चलिए थोड़ा इसके बारे में बात करते हैं यहाँ पे।
जन्म। जन्म कहाँ पे हुआ साथियों उनका? उंडू कश्मीर, गांव शिव तहसील। कहां पड़ता है साथियों ये? बाड़मेर में। पूछ लिया जाए साथियों कि उनका जो जन्म है साथियों, रामदेव जी का जन्म कहाँ होता है साथियों? आपके उंडू कश्मीर में होता है साथियों, जो कि आपके एक गांव है साथियों। बात कर सकते हैं कि बाड़मेर जिले के अंदर साथियों एक तहसील है शिव तहसील। कौन सी साथियों? शिव तहसील है साथियों। उसके अंदर एक गांव पड़ता है उंडू कश्मीर। क्या साथियों? उंडू कश्मीर के अंदर है जो कि रामदेव जी का जन्म होता है। तो अब बात करते हैं साथियों कि इनका जो जन्म कब होता है? भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को होता है साथियों। भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को साथियों इनका जन्म होता है। तो उनको साथियों उस द्वितीया को बाबेरी बीज भी कहा जाता है। अब बीज का अर्थ साथियों क्या है? अब मैं बात कर लूं साथियों कि वहां के जो लोग हैं साथियों बाड़मेर के, वो यहाँ पे जो द्वितीया दो को दो को बे बोलते हैं साथियों। मेरे साथ काफी सारे जो स्टूडेंट्स है, जो कई सारे मेरे मित्रगण थे साथियों बाड़मेर से जो हमारे साथ में पढ़ते थे, वो दो को बे बोलते थे। तब से मेरे को पता चला है कि यहाँ पे बीज का मतलब बाबेरी साथियों, जो बाबा मतलब है जो साथियों देवता रहे साथियों, उनको बाबा तो बोलते हैं, जय बाबेरी जैसे हम बात कर सकते हैं साथियों। तो बीज का मतलब यहाँ पे दो को वो बे बोलते हैं साथियों। उनकी भाषा है साथियों, हम बात कर सकते हैं जैसे क्षेत्रीय भाषा, लोकल भाषा होती है साथियों, उसमें शब्दों का काफी सारा अंतर हमें देखने को मिलता है। तो वहां पे जो दो को है साथियों बे बोलते हैं, इसलिए दूज को लोग है जो कि बीज बोलते हैं साथियों। फिर हम बात करेंगे साथियों उनके जो माता पिता का क्या नाम था साथियों, चलते हैं और उनका जो मेला कहाँ लगता है और उसके बारे में शानदार तरीके से आज के सेशन में हम लोग बातें करने वाले हैं साथियों। चलिए साथियों, इनके पिता का नाम, पिता कौन थे साथियों? अजमाल जी, अजमाल जी। माता कौन थी साथियों? माता मेणा दे, माता मेणा दे। फिर बात करते हैं साथियों इतनी इनकी है जो कि पत्नी के बारे में। पत्नी कौन थी साथियों इनकी? पत्नी थी नेतल दे। कौन थी साथियों इतनी इनकी जो पत्नी का क्या नाम था? नेतल दे। जो साथियों कहाँ की थी साथियों? वो आपके अमरकोट की थी। अमरकोट, अमरकोट के दलेल सिंह की पुत्री थी। किन की थी साथियों? दलेल सिंह की पुत्री थी।
अमरकोट के दलेल सिंह की पुत्री थी। अब हम बात करें साथियों तो इनकी पत्नी के बारे में साथियों चले थोड़ी बात कर लेते हैं यहाँ पे। अब हम बात करें साथियों तो lok devta के अंदर साथियों जो पांच पीर है साथियों, जिसमें से एक आपके जो पाबूजी है साथियों वो भी यहाँ पे अमरकोट ही है जो कि साथियों उनका ससुराल माना जाता है। अमरकोट कहाँ पे साथियों? अमरकोट में पाबूजी। थोड़ी जानकारी के तौर पे अगर बता दूं आपको साथियों, ताकि इस हिसाब से आपको उनके बारे में भी थोड़ा याद हो जाए साथियों। तो पाबूजी का विवाह भी साथियों कहाँ पे की शादी कहाँ अमरकोट में की गई साथियों? किन के साथ में साथियों? सुप्यारदे। सुप्यारदे उनकी पत्नी का नाम था और वो किन की है जो कि पुत्री थी साथियों? सुप्यारदे किन की पुत्री थी? राजा सूरजमल सोडा की पुत्री थी। राजा सूरजमल सोडा की पुत्री। यानी साथियों बात कर सकते हैं कि जो रामदेव जी है वो भी अमरकोट है जो कि उनको पढ़ाए गए थे, और आपके बाबूजी है साथियों उनका ससुराल भी अमरकोट में था। अब बात कर सकते हैं कि इनकी जो पत्नी का नाम नेतल था साथियों, नेतल दे जो कि आपके आ, क्या बोलते हैं रामदेव जी की जो पत्नी का नाम नेतल दे था जो कि आपके अमरकोट के आ, हम बात कर सकते हैं दलेल सिंह की पुत्री थी। बाबूजी की जो, जो मतलब वाइफ है साथियों वो आपके जिनका नाम था सुप्यार दे जो आपके राजा सूरजमल सोडा की पुत्री थी साथियों। हम कहाँ बात कर सकते हैं अमरकोट अमरकोट के साथियों जो राजा सूरजमल थे उनकी सोडा की है जो कि राजा सूरजमल सोडा थे साथियों, उनकी क्या बोलते हैं साथियों पुत्री थी। और कहा जाता साथियों कि मतलब जैसे इनकी मृत्यु होने के बाद में साथियों बाबूजी की, तो वो सोडी है जो कि साथियों वो एक अर्ध विवाहित सोडी कहलाती साथियों। अर्ध विवाहित मतलब कहने का मतलब कि आधे फेरे लेने के बाद में बाबूजी वहां से है जो कि देवल चारने की गाय छुड़ाने के लिए आ गए थे, इसलिए वो उनको कहा जाता साथियों अर्ध विवाहित सोडी। तो अब फिर हम बात करते हैं साथियों यहाँ पे है जो कि इनका जन्म साथियों कहाँ पे हुआ था? रामदेव जी का जन्म कहाँ हुआ था साथियों? आपके उंडू कश्मीर शिव तहसील बाड़मेर के अंदर हुआ था। हुआ कब था साथियों? भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को इनका जो जन्म होता है साथियों। उसके बाद में अगर बात करें साथियों तो इन्होंने तंवर वंश के अंदर है जो कि जन्म लिया था। इनको साथियों कृष्ण भगवान का अवतार माना जाता है। चलिए फिर बात कर लेते हैं साथियों थोड़ी। रामदेव जी को कृष्ण भगवान का अवतार माना जाता है। रामदेव जी को कृष्ण भगवान का अवतार माना जाता है। और भी यहाँ पे बात करें साथियों तो रामदेव जी को कृष्ण भगवान का अवतार माना जाता है। पाबू जी को किसका अवतार माना जाता है साथियों? पाबू जी को किसका अवतार माना जाता है बताइए? लक्ष्मण का अवतार, लक्ष्मण का अवतार कौन कहलाता है साथियों? पाबू जी। लक्ष्मण का अवतार किसे माना जाता है? पाबू जी को। फिर बात करते हैं साथियों देवनारायण जी को विष्णु का अवतार मानते हैं। विष्णु का अवतार, विष्णु का अवतार कौन होते साथियों? देवनारायण जी। अब बच्चे बोलेंगे कि सर आप तो रामदेव जी पढ़ा रहे हो और ये क्या मतलब है पाबू जी साथ में और साथ में देवनारायण जी। इसका मतलब ये होता है साथियों कि इन सभी को है जो कि हम लोगों ने अलग वीडियो के अंदर पढ़ा है साथियों, जिसमें हम लोगों ने पाबू जी को पढ़ा है तो उस समय हम लोगों ने पढ़ा है। पर ये एक समय ऐसा होता है साथियों जिसके अंदर आप लोग है जो कि पकड़ अच्छे से कर पाते हैं। तो अब यहाँ पे साथियों बात आ गई रामदेव जी जो कि किसका अवतार माना जाता है, तो यहाँ पे साथियों कृष्ण, तो राम कृष्ण, तो ये हो गया साथियों। फिर मतलब क्या है कि उसी पॉइंट के हिसाब से हम बात को जो कि एक अच्छे हिसाब से है जो कि कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे साथियों बात कर सकते हैं, क्योंकि कोई बड़ा कंटेंट नहीं है साथियों कि जिसको हम लोग है जो कि यहाँ के अंदर डाल रहे हैं तो कोई दिक्कत हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है साथियों। यहाँ पे लक्ष्मण का जो अवतार है पाबू जी को माना जाता है, विष्णु का अवतार है जो कि साथियों देवनारायण को माना जाता है, कोई खास नहीं है साथियों। इसमें क्या होता है कि आपको एक ऐसा मौका मिलता है जिसके अंदर है जो कि आपको अच्छे से याद हो पाता है। तो अब यहाँ पे साथियों अमरकोट की बात आ गई तो लोक देवताओं में साथियों कौन कौन है जो कि आपके पाबू जी और रामदेव जी है जो कि उनका ससुराल अमरकोट माना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं साथियों, तो हम लोग यहाँ पे अनावश्यक जो कंटेंट होता है साथियों उसको यहाँ पे नहीं डालेंगे। और आप लोग साथियों अगर एक मेहनत से, अगर ईमानदार से आप तैयारी करना चाह रहे हैं और सिलेक्शन लेना चाह रहे हैं साथियों, आप लोग अगर ढोंग नहीं रच रहे हैं, सिलेक्शन लेना चाह रहे हैं साथियों, तो आप लोग हैं जो कि उसी टीचर्स को चुने साथियों जो अनावश्यक बातें नहीं करता हो। क्या साथियों? अनावश्यक बातें नहीं करता हो साथियों, जो टू द पॉइंट पे चलता है साथियों। क्या साथियों? वह टीचर जो टू द पॉइंट, जो टू द पॉइंट पे बात करता है साथियों, कंटेंट को देता है। कई बार मैंने साथियों देखा है, मैं भी साथियों अगर आपको लग रहा है ऐसा तो मैं ये बिल्कुल भी कहने का मतलब मेरा ये है साथियों कि मैं अनावश्यक बातें नहीं करूंगा, पर ज्यादा बोलूंगा साथियों तो पर कंटेंट पे ही बात करूंगा। अब कई बार साथियों मैंने देखा है कि कई सारे टीचर्स हैं जो कि साथियों अनावश्यक बातें ज़्यादा करते हैं साथियों, वो अपनी घर बीती जो हताई होती है बात होती है उसके अंदर चले जाते हैं। फिर अगर हम बात करें साथियों तो बच्चे क्या करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बच्चे उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं साथियों। बल्कि मतलब मेरे कहने का मतलब यह साथियों कि कई सारे टीचर्स हैं साथियों, जैसे एक घंटे की क्लास होती है उसके अंदर साथियों आपके कितने साथियों, उसके अंतर वो आपके है जो कि 40 मिनट एक घंटे के अंदर साथियों, जैसे 60 मिनट हो गई तो उसमें 40 मिनट तो साथियों वो उनकी गप्पे रहती है और 20 मिनट का वो कंटेंट देते हैं, मिनट का कंटेंट देते हैं साथियों। तो उस समय बच्चों को है जो कि वो बहुत अच्छे लगते हैं कि सर हमें बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, ऐसे ऐसे हमें तो बस मतलब मज़ा आ गया कि हमारे तो हिस्ट्री समझ में आ गई, कला संस्कृति समझ में आ गई, कहानी के रूप में बता दिया सर ने तो समझ में आ गई। ऐसा नहीं होता है साथियों, बच्चों के पास में इतना समय नहीं होता है। अब मेरा कहने मतलब आप लोग आरएस की तैयारी कर रहे हैं या फिर सेकंड ग्रेड या फिर फर्स्ट ग्रेड किसी भी, तो साथियों उसके अंदर बहुत बड़ा सिलेबस है, बहुत ही बड़ा सिलेबस साथियों। सिलेबस के अकॉर्डिंग साथियों आपको कवर अप करना चाहिए साथियों। और अगर आप लोग सिलेबस के अकॉर्डिंग कवर जो कि तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप लोग नील हैं। सिलेबस के अंदर साथियों जो टॉपिक्स दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी चाहिए। और वो टॉपिक आपको जिस बुक में नहीं मिल रहे साथियों तो कहीं और से उठा के पढ़ो, पर उसको क्लियर करो साथियों। किसी भी टॉपिक को आपको छोड़ना नहीं है, सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करो। और जो आप लोग क्या करेंगे साथियों, हैंड नोट्स बनाइए। आप लोग है जो कि साथियों बुक्स को पहले पढ़ो, फिर दोबारा साथियों उसको पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा इसके अंदर जो मुख्य पॉइंट्स यानी कंटेंट क्या निकल रहा है साथियों इस टॉपिक्स के अंदर से है, जो कि प्रश्न कहाँ से पूछे जाएंगे साथियों, ये आपको अपने आप पता लगेगा साथियों जब आप पहले बार बुक पढ़ने के बाद में दूसरी बार है जो कि आप पढ़ोगे तो। फिर साथियों वहां से आप लोग क्या करेंगे, दूसरी बार में आप लोग है जो कि अपने हैंड नोट्स, अपने खुद के लिखे हुए नोट्स बनाओगे। फिर साथियों तीसरी बार उन नोट्स को पढ़ोगे तो मैं गारंटी देता हूं कि वो आपको है जो कि कभी आप उसको नहीं भूल पाओगे साथियों। उसके बाद में अगर हम बात करेंगे साथियों तो आपको क्या करना है, जो भी टीचर है साथियों आपके जो टू द पॉइंट, पहले आप उनका डेमो देखो साथियों, टू द पॉइंट जो पढ़ाते हैं साथियों उनके साथ ही पढ़े, अन्यथा आप अपना टाइम खराब नहीं करें, चाहे मैं ही क्यों ना हूं। अगर आपको मैं अच्छा नहीं लग रहा हूं साथियों, अच्छा वैसे नहीं कि मैं अच्छा पढ़ा रहा हूं या फिर हाँ कंटेंट क्या आपके साथियों मेरे बोलने का तरीका, मेरा खड़ा होने का तरीका वो आपको अच्छा नहीं लगे, आपको कंटेंट अच्छा मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैं स्मार्ट हूं या फिर मैं अच्छी बातें कर रहा हूं साथियों, ये आपको मायना नहीं रखता। आपको बस है जो कि मतलब किससे है, सिलेक्शन से मतलब है साथियों। सिलेक्शन के अंदर है जो कि साथियों जो कंटेंट अच्छा मिलता है साथियों उसी पे हम लोग है जो कि बात करते हैं। तो फिर बात करते हैं साथियों यहाँ पे आपको जब साथियों क्या करते हैं, जैसे 60 मिनट एक घंटे का जो कोई पीरियड लेता है साथियों उसके अंदर 40 मिनट की बातें कर लेते हैं और आपके 20 मिनट कंटेंट देता है साथियों, तो उससे आपका कल्याण नहीं होने वाला है साथियों। तो हम बात कर सकते हैं जब आप एग्जाम हॉल के अंदर बैठोगे तब आपको लगेगा कि हम लोगों ने गलत टीचर को चुना है साथियों। तो इसलिए चलिए फिर बात करते हैं साथियों, ऐसे है जो कि अनावश्यक बात हम भी नहीं करेंगे साथियों। और चले एक बार है जो कि जो बात साथियों उसके अंदर होनी चाहिए वो तो हम लोग बात बता सकते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं साथियों, जैसे यहाँ पे अभी हम लोगों ने पढ़ा है साथियों उनके जो रामदेव जी के साथियों, ये जैसे उनके पिताजी का नाम है साथियों अजमाल जी, माता जी है उनका मैणा दी और पत्नी है जो कि साथियों नेतल दी। और उनको अन्य किन नामों से जाना जाता है साथियों, तो आपके रुणीचारा धनी हो गया, रामसा पीर हो गया, पीरों के पीर हो गए साथियों, और रुणीचारा श्याम हो गया। चलो फिर बात कर लेते हैं साथियों उनके बारे में थोड़ी।
चलो खैर बात करते हैं साथियों, रामदेव जी को अन्य किन नामों से जाना जाता है? रामदेव जी के अन्य नाम क्या साथियों? रामदेव जी के अन्य नामों की अगर बात करें साथियों तो आपके हो गया उनका नाम एक हो गया रूणीचारा धणी, रूणीचारा धणी। फिर बात करते हैं साथियों रूणीचारा श्याम, रूणीचारा श्याम भी उन्हें कहा जाता है, पीरारा पीर भी कहा जाता है, पीरारा पीर भी उन्हें कहा जाता है। फिर बात करें साथियों तो आपके रूणीचारा और रामसा पीर भी उन्हें कहा जाता है, रूणीचारा धणी कहा जाता है, पीरारा पीर कहा जाता है, रूणीचारा श्याम भी उन्हें कहा जाता है साथियों, रामसा पीर भी उन्हें कहा जाता है। क्या साथियों? रामसा पीर। अब साथियों हम बात कर सकते हैं कि पुराने जमाने के अंदर साथियों, अब मैं बात साथियों कंटेंट पे ही कर रहा हूं साथियों, उसके अंदर अनावश्यक जो हमारे कई बार ऐसे टीचर बोलते हैं कि मैं वहां गया था, ऐसा हुआ था, ऐसा, ऐसा नहीं। अब कंटेंट पे बात करूंगा साथियों कि आपको इस हिसाब से आपको कंटेंट है जो कि थोड़ा जो स्टडी मटेरियल साथियों, जो स्टडी जिस टॉपिक से आप कर रहे हैं तो उस टॉपिक को अच्छे से जो कि कवर कर पाए। तो अब हम बात करेंगे साथियों यहाँ पे जो पुराने टाइम में साथियों हमारे जो गाने चलते थे साथियों, उसको अगर हम लोग अच्छे से अगर सुन लेते तो शायद कुछ हमारा जो कंटेंट है वो अच्छे से कवर हो जाता। तो साथियों एक रामदेव जी का गाना है साथियों, जैसे उसके अंदर साथियों कई पॉइंट्स हमारे क्लियर हो जाते हैं। जैसे एक रामदेव जी का गाना चलता था साथियों कि रूणी चेहरा धनिया अजय माल जीरा कंवरा माता मेणा देरा लाल राणा रानी नेतल रा बरतार मारो हेलो सुनो जी रामा पीर। तो इसके अंदर साथियों आपका रूणीचारा धनी ये हो गया कि साथियों रूणीचारा धनी था साथियों, उसे है जो कि रूणीचारा धनी कहा जाता था। और आ, क्या साथियों रूणीचारा धनिया अजमाल जी रा कंवरा, तो अजमाल जी का पुत्र था। माता मेणा रा लाल, मेणादी का पुत्र जो कि पुत्र था साथियों, लाल था, लाल यानी पुत्र हो गया साथियों, बेटा हो गया। और रानी नेतल रा बरतार, तो उनकी रानी का नाम रेतल था, उनकी रानी का नाम नेतल था। तो साथियों ये कंटेंट है जो कि हमारा कभी हो सकता है इस पर साथियों। तो फिर साथियों आजकल हिसाब से बात करें साथियों तो वो गाने रहे नहीं साथियों, बॉलीवुड हॉलीवुड का जमाना आ गया है। यहाँ पे हम बात करेंगे साथियों तो उसके बाद में है जो कि साथियों इनके दो सगी बहनें थी, बताई जाती है साथियों इनके दो सगी बहनें थी, दो सगी बहनें किसके साथियों? रामदेव जी के। रामदेव जी की बात चल रही है तो रामदेव जी की, ठीक है। तो उनके दो सगी बहनें बताई जाती है साथियों, कौन कौन सी? लाछा और सुगना, लाछा और सुगना।
लाछा और सुगना उनकी दो जो कि सगी बहनें बताई जाती है साथियों। उसके बाद में अगर हम बात करें साथियों तो उनकी एक साथियों मुंह बोली बहन जिसको कहते हैं साथियों, वो आपके होती है जैसे धर्म की बहन साथियों जिसको कह सकते हैं, वो थी साथियों आपके डाली बाई। उनकी धर्म बहन कौन थी साथियों? डाली बाई। धर्म की बहन कौन थी साथियों? डाली बाई। क्या वो तंवर वंश की थी? नहीं, वो साथियों मेघवाल जाति की थी, वो मेघवाल जाति की थी। डालीबाई की बात कर ले साथियों तो डालीबाई है जो कि मेघवाल जाति की थी। अब हम बात करें साथियों तो इनके जो पुजारी होते हैं साथियों, इनके जो भक्त होते हैं साथियों, रामदेव जी के जो साथियों अगर मेघवाल जाति के जो भक्त होते हैं उनको तो रिखिया कहा जाता है। और अगर बात करें साथियों तो उनके जो मुसलमान जाति के जो भक्त होते हैं साथियों उन्हें चाइल कहा जाता है। चले खैर बात करते हैं साथियों रामदेव जी के मेघवाल जाति के भक्त, मेघवाल जाति के भक्तों को क्या कहा जाता है साथियों? रिखिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? रिखिया कहा जाता है। फिर अगर बात करें साथियों तो यहाँ पे रामदेव जी के साथियों मुस्लिम जाति के लोग, मुस्लिम जाति के भक्तों को क्या कहा जाता है साथियों? चायल कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? चायल। अगर ये पूछ लिया जाए साथियों रामदेव जी के मेघवाल जाति के जो भक्त होते हैं उन्हें क्या किया जाता है, क्या कहा जाता है साथियों, तो ऑप्शन के अंदर आ जाए रिखिया आ जाए और आपके चायल आ जाए, घुड़ला आ जाए और साथियों है जो कि और भी हम लोग बात कर सकते हैं साथियों। तो उसके अंदर साथियों आपका रिखिया बिल्कुल करेक्ट होगा साथियों। क्या होगा साथियों? रिखिया बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि साथियों मेघवाल जाति के जो लोग साथियों रामदेव जी के जो भक्त होते हैं, रामदेव जी की पूजा जो करते हैं साथियों, तो उनको है जो कि बात कर सकते हैं रिखिया जो कि कहा जाता है साथियों। उसके बाद में साथियों बात हम लोग की है जो कि की थी साथियों, रामदेव जी है जो कि तंवर वंश में उन्होंने जन्म लिया था। उंडू काश्मीर गांव सेव तहसील के अंदर जो कि बाड़मेर के अंदर इन्होंने इनका जन्म हुआ था। बाबेरी बीज जिसको कहा जाता है साथियों, भाद्रपद कृष्ण पक्ष की दूज को इनका जन्म होता है साथियों। और मेला इनका कहाँ लगता है, कब तक लगता है साथियों, तो हम बात कर सकते हैं कि हर साल यानी प्रत्येक वर्ष में साथियों भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से है जो कि भाद्रपद शुक्ल ग्यारस तक है जो कि एकादशी तक इनका मेला भरता है साथियों रुणिचा के अंदर। साथियों का रुणिचा जैसलमेर के अंदर इनका मेला भरता है साथियों। फिर हम बात करते हैं साथियों इनका जो गुरु कौन था, इनका गुरु है जो कि साथियों बालीनाथ जी थे। रामदेव जी के गुरु, रामदेव जी के गुरु कौन थे साथियों? बालीनाथ जी।
रामदेव जी गुरु कौन थे साथियों? बालीनाथ जी। अब बालीनाथ जी का साथियों मंदिर है एक मसूरिया पहाड़ी, कहां पे साथियों इनका मंदिर, इनके गुरु साथियों बालीनाथ जी का एक मंदिर है साथियों मसूरिया पहाड़ी जोधपुर में। मसूरिया पहाड़ी जोधपुर में। अब पूछ ले साथियों उनका जो गुरु का नाम था साथियों बालीनाथ जी, और इनका मंदिर साथियों कहाँ पे है? इनका जो मंदिर है मसूरिया पहाड़ी जोधपुर के अंदर साथियों इनका मंदिर है। फिर बात करते हैं साथियों रामदेव जी के जो कि रामदेव जी किन के समकालीन थे साथियों? तो रामदेव जी है जो कि मल्लीनाथ जी के समकालीन माने जाते हैं साथियों। चलो खैर बात कर लेते हैं साथियों, रामदेव जी मल्लीनाथ जी के समकालीन माने जाते हैं, मल्लीनाथ जी के समकालीन माने जाते हैं। रामदेव जी मल्लीनाथ जी के समकालीन माने जाते हैं। एक बार मैं थोड़ी आवाज चेक कर लेता हूं साथियों, आ, क्या आवाज क्लियर आ पा रही है? बिल्कुल ठीक है साथियों। और फिर हम बात करते हैं साथियों तो रामदेव जी है जो कि मल्लीनाथ जी के समकालीन माने जाते हैं। इनके जो गुरु थे साथियों बालीनाथ जी इनके गुरु का नाम था। और अब हम बात करें साथियों तो बालीनाथ जी जो कि इनका मंदिर है साथियों मसूरिया पहाड़ी है साथियों, आपके कौन सी पहाड़ी है जोधपुर के अंदर, वहां पे इनका मंदिर है साथियों। इनके घोड़े की बात करें साथियों तो इनका जो घोड़ा था लीला घोड़ा, जिसको रेवत भी कहा जाता साथियों। चलो इनका घोड़ा रामदेव जी का जो घोड़ा था साथियों कैसा था? लीला घोड़ा जिसको कहा जाता है, लीला लीला घोड़ा, लीलो लीलो घोड़ो रासा रामसा पीर को। तो इनका जो घोड़ा रामदेव जी का घोड़ा कैसा था साथियों? लीला घोड़ा, हरा रंग का घोड़ा ना, लीला घोड़ा जिसको साथियों रेवत भी कहा जाता साथियों, रेवत भी कहा जाता है, रेवत भी उन्हें कहा जाता था। अब हम बात करें साथियों तो इनके जो भक्त होते हैं साथियों, जो मेघवाल जाति के या फिर जो कि भक्त है साथियों रामदेव जी के साथियों जो गीत गाते हैं उन्हें ब्यावला कहा जाता है। इनके मेघवाल जाति के साथियों जो भक्त होते हैं वो रामदेव जी के गीत गाते हैं साथियों, उनको क्या कहा जाता है? ब्यावला कहा जाता है। चलो खैर बात कर लेते हैं साथियों रामदेव जी के भक्त साथियों क्या है? रामदेव जी के भक्त, रामदेव जी के भक्त जब इनका गुणगान करते हैं, जब इनका गुणगान करते हैं, गीत गाते हैं साथियों, गीत गाते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है साथियों? ब्यावला कहा जाता है।
क्या कहा जाता है साथियों? रामदेव जी के भक्त भक्त होते हैं साथियों, वो जब इनके गीत गाते साथियों, इनकी पूजा करते हैं, इनका गुणगान करते साथियों, तो उनको है जो कि क्या कहा जाता है साथियों, उन्हें ब्याहुला कहा जाता है। फिर बात करेंगे साथियों तो इनको आपके रामसा पीर हो गए और रूणीचारा धनी, रूणीचारा श्याम और पीरों के पीर, क्या साथियों, पीरों के पीर भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे साथियों तो जो राजस्थान के जो प्रमुख lok devta साथियों, उसमें जो पांच पीर होते हैं साथियों, कौन कौन से पांच पीर है साथियों, वो कौन कौन से, एक बार हम उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों। पांच पीर, पांच पीरों में साथियों आपके रामदेव जी भी आते हैं साथियों। सबसे प्रमुख जो इनकी बात हम बात कर लेते हैं साथियों, तो आपके क्या साथियों lok devta के अंदर जो पांच पीर है साथियों, पंच पीर, उनके बारे में मैं थोड़ी सी आपको बात कर लेता हूं साथियों। इसके लिए एक ट्रिक है साथियों, पंच पीर के लिए आप फॉलो कर सकते हैं साथियों ट्रिक। तो अब हम बात करेंगे साथियों तो यहाँ पे इनके बारे में तो एक ट्रिक है साथियों, राम गोपाल है, राम गोपाल है। क्या ट्रिक है साथियों? राम गोपाल है। अब हम बात करेंगे साथियों, राम से हो गया आपका रामदेव जी, क्या हो गया साथियों? रामदेव जी। मैं से हो गया साथियों मेहाजी मांगलिया, मेहाजी मांगलिया, ये भी साथियों आपके पंच पीरों में से साथियों। ये पांच पीरों के है जो कि याद करने की एक ट्रिक है साथियों। राम गोपाल है, राम गोपाल है, रा से रामदेव जी होगा और आपके मैं से मेहाजी मांगलिया हो गया, गो से साथियों गोगा जी चौहान हो गया। कौन हो गया साथियों? गोगा जी चौहान। साथियों गोगा जी के बारे में हम लोगों ने अच्छे से वीडियो बनाए हैं, आप लोग है जो कि हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट पे जाके है जो कि देख सकते हैं, शानदार वीडियो बनाए हैं साथियों। फिर पास ही हो गए साथियों पाबू जी, क्या साथियों पाबू जी हो गया। फिर ले साइलेंट रह गए साथियों, ऐसे हो गया आपके हड़बू जी, हड़बू जी। अब साथियों क्या आप लोगों को पांच पीरों के जो नाम है वो याद हो गए साथियों? पांच पीरों को राजस्थान के अंदर साथियों जो प्रमुख lok devta है उसके अंदर साथियों जो पांच पीर हुआ करते हैं साथियों, पांच पीर है, उनकी ट्रिक है साथियों राम गोपाल है, बस राम गोपाल है। रा से रामदेव जी, मैं से मैं अजी मांगलिया, गौ से गोपाल जो कि आपके गोगा जी चौहान हो गए, गोगा जी हो गए, पा से पाबू जी हो गए साथियों, और हम बात कर सकते साथियों है से हड़बू जी हो गए। चलो गौ से आपके गोगा जी हो गए। तो साथियों मैं आशा करता हूं शानदार तरीके से समझ में आ गया साथियों आपको। रा से रामदेव जी हो गया और मैं से मियाँ जी मांगलिया हो गया और आपके गौ से गोगा जी हो गया, पा से पाबू जी हो गया और है से हड़बू जी हो गया।
फिर हम बात करते हैं साथियों, आगे चलते हैं साथियों, तो इनको है जो कि पंच पीरों के पीर भी इनको कहा जाता है साथियों रामदेव जी को, क्योंकि ये पांच पीरों के अंदर शामिल है। फिर बात करें साथियों तो इनको कुष्ठ रोग निवारण देवता भी कहा जाता है, हैजा रोग निवारण देवता भी कहा जाता है साथियों। चलो थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों यहाँ पे। साथियों आप लोग है जो कि वीडियो को थोड़ा स्पीड करके देख सकते हैं, बल आप, बल्कि आपको है जो कि साथियों वीडियो को स्किप नहीं करना साथियों, स्पीड कर सकते हैं, थोड़ा सा मोशन स्पीड कर सकते हैं, बल्कि आपको स्किप नहीं करना है साथियों, कंटेंट बीच में छोड़ना नहीं है, क्योंकि साथियों मैं अनावश्यक बातें नहीं करता हूं, मेरा मानना है जहां तक, बाकी तो आप डिसाइड करोगे कि मैं अनावश्यक बातें करता हूं या फिर नहीं भी। तो फिर बात करते हैं साथियों यहाँ पे जो कि इनको हैजा रोग निवारक देवता, हैजा रोग निवारक देवता भी कहा जाता है। और साथियों इनको है जो कि हम बात करेंगे तो हैजा रोग निवारक देवता भी कहा जाता है, जो कुष्ठ रोग होता है साथियों उनके निवारक देवता भी कहा जाता है साथियों, कुष्ठ रोग निवारक। यानी इनके जो नाम अगर बात करें साथियों तो हैजा रोग निवारक देवता भी इन्हें कहा जाता है, कुष्ठ रोग निवारक देवता भी कहा जाता है, राम सा पीर भी इन्हें कहा जाता है, पंच पीरों के पीर भी इन्हें कहा जाता है, और रुणीचारा धणी भी कहा जाता है, और आपके रुणीचारा श्याम भी इन्हें कहा जाता है साथियों। इन प्रकार से आप लोग है जो कि मैं आशा करता हूं कि आपको ये जो बात कर रहे हैं साथियों, स्टडी के जो भी बात कर रहे हैं साथियों इस पॉइंट ऑफ, तो इस पर आपको है जो कि ये पूरा याद हो रहा है। मैं आशा करता हूँ साथियों कि इसको एक हल्की से रिविजन आपको लगानी है, बाकी आपको जो भी मटेरियल हम बात कर रहे हैं साथियों तो ये पूरा आपको कंटेंट याद हो रहा है, मैं आशा करता हूं। और साथियों बात कर लेते हैं यहाँ पे ये जो भी स्टडी मटेरियल हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं साथियों, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ ये सारी पीडीएफ आपको साथियों हमारा टेलीग्राम चैनल commando raju marwadi पे आप सभी को है जो कि बिल्कुल निःशुल्क आपको मिल जाएगी साथियों। वहां से आप लोग है जो कि डाउनलोड करके जो भी साथियों यहाँ पे पढ़ने के बाद में, क्लास लेने के बाद में आप लोग है जो कि उस पीडीएफ से आप लोग क्या कर सकते हैं साथियों, रिविजन। साथियों सफलता के लिए साथियों एक जो भी हम पढ़ते हैं उसके लिए एक रिवीजन होना बेहद जरूरी होता है साथियों। चले खैर बात करते हैं साथियों तो इनको कुष्ठ रोग निवारक देवता, हैजा रोग निवारक देवता हम बात कर सकते हैं साथियों। तो रामदेव जी है जो कि साथियों इन्होंने जीवित समाधि ली थी, कहा जाता है साथियों रामदेव जी ने है जो कि जीवित समाधि साथियों, समाधि साथियों वही होती है जो जीवित रूप में लेते हैं। आजकल के हिसाब से साथियों जो खत्म हो जाता है, जब जिनके जो देवलोक गमन हो जाता है साथियों उसको भी जब दफनाते हैं तो उनको भी समाधि कहा जाता है। समाधि साथियों बात कर सकते हैं कि लोकल भाषा के रूप में, तो समाधि साथियों जिसको गाड़ा जाता है जीवित रूप में साथियों उसको समाधि कहा जाता है। वैसे तो जीवित समाधि रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी साथियों, कहाँ पे ली थी? रूणीचा आपके साथियों जैसलमेर के अंदर। चलो फिर बात कर लेते हैं साथियों, और रामदेव जी है जो कि आपके कामड़िया पंथ के प्रवर्तक भी कहा जाता है साथियों। चलो रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी, रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी साथियों। अब हम बात कर सकते हैं साथियों यहाँ पे कहाँ पे ली थी, आपके रूणीचा। कहाँ पे पड़ता है साथियों ये? जैसलमेर में। इनका मेला कहाँ पड़ता है साथियों? रूणीचा जैसलमेर में। अब हम इनके बारे में थोड़ी अच्छे से बात करेंगे साथियों। वहां पे जहां साथियों इन्होंने समाधि ली है जैसलमेर रूणीचा के अंदर साथियों, वहीं पे इनकी जो धर्म की बहन थी साथियों डाली बाई, उनकी भी साथियों समाधि स्थल वहां पे बना हुआ है। और बात करें साथियों तो उनके समाधि स्थल के पास में साथियों एक जो बड़ा साथियों डाली बाई का कंगन जो कि साथियों एक पत्थर से बना हुआ साथियों एक स्टैच्यू के रूप में वहाँ पे देखने को मिलता है साथियों। और वहाँ पे साथियों रूणीचा के अंदर क्या हुआ था कि उस समय साथियों जो पानी का संकट था, पेयजल जिसको हम कह सकते हैं साथियों, पीने का पानी का संकट होने के कारण साथियों वहां पे क्या था कि एक राम सरोवर तालाब का निर्माण करवाया था साथियों। किन्होंने करवाया था? रामदेव जी ने। फिर बात करते हैं साथियों तो उस तालाब के उत्तर दिशा में साथियों रामदेव जी ने समाधि ली थी। तो साथियों पेयजल का यहाँ पे बात आ गई तो मैं भी थोड़ा पानी पी लेता हूँ साथियों। चलो तो उसके बारे में अगर बात करें साथियों तो इनको है जो कि उनके बारे में थोड़ी थोड़ी बात हम लोग करेंगे साथियों। तो रामदेव जी है जो कि साथियों आपके वहां पे साथियों, चलो यहाँ पे थोड़ी सी इनके बारे में बात कर लेते हैं। रामदेव जी कामड़ पंथ के हैं जो कि प्रवर्तक थे साथियों, कामड़िया पंथ, कामड़िया पंथ के प्रवर्तक क्या साथियों रामदेव जी है जो कि कामड़िया पंथ के प्रवर्तक भी है जो कि कहा जाते हैं साथियों। ठीक है, अब हम बात करेंगे साथियों तो रामदेव जी है जो कि कामड़िया पंथ के प्रवर्तक थे। अब इनका साथियों क्या करेंगे कि जो रामदेव जी है साथियों, जब क्या करते हैं साथियों, जब उन्होंने अपने बात कर सकते हैं साथियों, जीवित रूप में सब थे साथियों, कार्यकाल हम कह सकते हैं साथियों, जो जीवनी जीवन काल जो होता साथियों उसके अंदर साथियों उन्होंने कई सारे जो पर्चे दिए थे। अब जैसे मान लो मैं आपको, जैसे आपकी कोई चीज़ मतलब एक साधारण भाषा में अगर बात करूँ साथियों तो आपकी जैसे कोई चीज़ गुम हो गई तो मैं बोल दूं आपको कि आपकी चीज़, अब अगर मैं साइंस के हिसाब से कहूँ या फिर किसी हिसाब से अगर कहूँ कि वहाँ पड़ी है या फिर ऐसा मैं कहूँ तो आपको वो मिल जाए तो वो मेरे आपके लिए वो एक पर्चा है, मैंने वो बता दिया, आपके लिए एक पर्चा है। और आज के समय में साथियों ऐसा क्या बोलते हैं अंधविश्वास काफ़ी हो गए हैं, तो अंधविश्वास के अंदर साथियों आपको नहीं पढ़ना है। तो फिर बात कर लेते हैं साथियों, तो उन समय साथियों जो रामदेव जी ने कई सारे जो पर्चे दिए हैं साथियों, उनको है जो कि साथियों जो चमत्कार किए थे उनको पर्चे कहा जाता है साथियों। चले, रामदेव जी के चमत्कार को पर्चे कहा जाता है साथियों।
इनके इन्होंने कई सारे जो चमत्कार किए, इनके चमत्कार को पर्चा कहा जाता है साथियों। क्या कहा जाता है दोस्तों? पर्चा कहा जाता है। रामदेव जी के जो चमत्कार थे साथियों उनको पर्चा कहा जाता है। कामड़िया पंथ के साथियों प्रवर्तक माने जाते थे। इन्होंने जो कि रुणीचा के अंदर एक जीवित समाधि है जो कि ली थी। अब बात कर सकते हैं साथियों रामदेव जी ने साथियों इनके द्वारा जो पश्चिमी राजस्थान के अंदर क्या हुआ था कि जो पेयजल का संकट होने के कारण साथियों इन्होंने एक तालाब का जो कि निर्माण करवाया साथियों, एक तालाब खुदवाया था साथियों जिसका नाम है राम सरोवर तालाब। चलो साथियों बात कर लेते हैं पश्चिमी राजस्थान में, कहाँ साथियों? पश्चिमी राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान में साथियों अगर बात करें तो जैसे ये आपका राजस्थान हो गया, तो ये हो गया आपका उत्तर, दक्षिण हो गया, पूर्व हो गया, ये हो गया पश्चिमी। तो यहाँ पे साथियों बात कर सकते हैं तो यहाँ पे जैसलमेर साथियों रुणीचा के अंदर इन्होंने है जो क्या तालाब बनवाया था रुणीचा। तो साथियों ये पश्चिमी साइड हो गई। तो राजस्थान में साथियों पश्चिमी राजस्थान के अंदर रामदेव जी ने क्या करवाया, पश्चिमी राजस्थान में पेयजल का संकट होने के कारण, पेयजल का संकट होने के कारण, पेयजल का संकट होने के कारण साथियों इन्होंने एक तालाब खुदवाया था। के कारण साथियों क्या करवाया, रामदेव जी ने एक तालाब खुदवाया, एक तालाब खुदवाया, एक तालाब खुदवाया जिसका क्या नाम रखा साथियों? राम सरोवर। क्या नाम साथियों? राम सरोवर तालाब है जो कि इन्होंने खुदवाया था। फिर बात करते हैं साथियों तो इन्होंने है जो कि एक जीवित समाधि ली थी साथियों। तो रुणीचा के अंदर साथियों ये तालाब कहाँ पे है? ये आपके रुणीचा जैसलमेर में है। कहाँ पे साथियों ये तालाब? रुणीचा जैसलमेर में। इस बात है जो कि साथ बात करते हैं कि जो इनके उत्तर के दिशा में साथियों रामदेव जी ने है जो कि ये जो तालाब साथियों इसकी उत्तरी दिशा में, इसकी उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा में रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी, ने जीवित समाधि ली थी।
जीवित समाधि ली थी। बात करें साथियों तो रामदेव जी की जो समाधि स्थल है साथियों, जो समाधि बनी हुई साथियों, तो उनके पास ही साथियों इनकी जो बहन थी साथियों डाली बाई, जो धर्म की बहन थी साथियों, डाली बाई की समाधि बनी हुई साथियों, इनके पास ही, इनकी समाधि स्थल के पास ही साथियों, इसी के पास डाली बाई की समाधि स्थल है, डाली बाई का समाधि स्थल है। और उसी के पास में साथियों एक डाली बाई का कंगन भी बना है साथियों, पत्थर का। किसका साथियों? जो डाली बाई के साथियों जो समाधि स्थल है उसके पास में साथियों एक कंगन बना हुआ है साथियों। अब बात करें साथियों जो कि एक पत्थर से बना हुआ साथियों, उनके पास में साथियों एक बावड़ी भी है साथियों, बात कर सकते हैं परचा बावड़ी जिसको कहा जाता है साथियों, जिसका निर्माण 1840 के अंदर साथियों बनिया बायता ने करवाया था। बात करें साथियों तो इनका जो गुरु है बालीनाथ जी साथियों, तो उनका जो धूणा है, आश्रम है, वो पोकरण जैसलमेर में साथियों। बालीनाथ जी का धूणा कहाँ पे साथियों? चलो, गुरु बालीनाथ जी का धूणा, बालीनाथ जी का धूणा क्या साथियों? धूणा कह सकते हैं, बात कर सकते हैं, धूणा कह सकते हैं, आश्रम जिसको कह सकते हैं साथियों, कहाँ पे है आश्रम? ये कहाँ पे साथियों? पोकरण जैसलमेर में। कहाँ पे है? पोकरण जैसलमेर के अंदर है। उसके बाद में अगर हम बात करें साथियों तो रामदेव जी जो कि साथियों आपके कामड़िया पंथ के प्रवर्तक थे, उन्होंने जो कि कई सारे आपके चमत्कार किए थे, पर्चे जिसको हम कह सकते हैं साथियों। तो इनके जो गुरु है साथियों, जिनका धूणा पोकरण जैसलमेर के अंदर है, और इन्होंने रुणिचा जैसलमेर के अंदर साथियों जीवित समाधि ली थी साथियों। वहां पे हर वर्ष साथियों बात कर सकते हैं मेले का जो आयोजन होता है साथियों, मेले का आयोजन रामदेव जी का, रामदेव जी का मेला कब बढ़ता साथियों? इसका जो आयोजन होता है रामदेव जी का जो मेला साथियों वो कब बढ़ता है? भाद्रपद शुक्ल पक्ष की द्वितीया को, द्वितीया को, द्वितीया से कब तक चलता है साथियों? भाद्रपद शुक्ल एकादशी तक, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से भाद्रपद शुक्ल एकादशी तक इनका जो मेला चलता है साथियों। हम बात कर सकते हैं यहाँ पे है जो कि ये जो बाबेर साथियों जो आपके भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को साथियों बाबेरी बीज भी कहा जाता है। क्या साथियों? बाबेरी बीज जिसको कहा जाता है। अब हम बात करेंगे साथियों तो आपके जो रामदेव जी थे साथियों, वर्तमान में अगर बात करें साथियों तो इनका जो मंदिर, क्या साथियों इनका जो मंदिर किसने बनवाया साथियों? रुणिचा जैसलमेर के अंदर साथियों रामदेव जी के जो मंदिर का निर्माण है 1931 में साथियों, जो आपके बीकानेर के साथियों जो राजा थे महाराजा गंगा सिंह ने साथियों इसका जो निर्माण करवाया है साथियों। चलो फिर बात कर लेते साथियों इनके जो मंदिर का निर्माण, रामदेव जी के मंदिर का निर्माण, मंदिर का निर्माण कब कराया साथियों, किसने करवाया? तो बात कर लेते साथियों 1931 में करवाया। किसने करवाया साथियों? महाराजा गंगा सिंह ने, महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था। कहां करवाया साथियों? कहां करवाया? रुणिचा जैसलमेर के अंदर। चलो फिर आगे बात कर लेते हैं साथियों यहाँ पे, तो उसके बाद में अगर बात करें साथियों तो इनके जो मंदिर का जो निर्माण है साथियों 1931 में साथियों महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था। और इनको है जो कि साथियों हिंदू और मुस्लिम जो जाति है साथियों उनको उनका एकता का प्रतीक भी इन्हें कहा जाता है, क्योंकि साथियों रामदेव जी ऐसे कि lok devta है साथियों जो एकमात्र साथियों ऐसे lok devta जो कभी भी रहे साथियों, जिन्होंने एक चौबीस बाणिया ग्रंथ भी लिखा है, उसके बारे में भी थोड़ी बात कर लेते साथियों, उनको भी मैं लिखवा दूंगा ताकि आप लोग जो कि नोट्स अच्छे से बना पाओगे। फिर बात करेंगे साथियों तो ये हिंदू और मुस्लिम के है जो कि एकता के प्रवर्तक माने जाते हैं। इन्होंने साथियों छुआछूत है और आपके साथियों जाति पाति ये सबको है जो कि हटाया था साथियों रामदेव जी। चलो बात कर लेते साथियों उनके बारे में थोड़ी भी। रामदेव जी ने साथियों, रामदेव जी एकता के प्रतीक माने जाते हैं। रामदेव जी हिंदू मुस्लिम के की एकता के प्रतीक है, एकता के प्रतीक माने जाते हैं। यानी साथियों इन्होंने छुआछूत वगैरह जाति पाति ये सब हटा दिया था। रामदेव जी ऐसे एकमात्र ऐसे lok devta है साथियों जो कवि भी थे। चलो उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों। रामदेव जी एकमात्र ऐसे lok devta हैं जो कवि भी थे, जो कवि भी थे, जिन्होंने साथियों एक रचना की है, जिन्होंने एक रचना की है साथियों। कौन सी रचना साथियों? इनकी रचना है साथियों चौबीस बाणिया ग्रंथ, चौबीस बाणिया, ये इनकी एक रचना है साथियों। अब पूछ लिया जाए साथियों चौबीस बाणिया ग्रंथ के जो रचनाकार कौन है साथियों? चौबीस बाणिया साथियों जो रचना है साथियों, ये पुस्तक है, एक ग्रंथ है, एक रचना है, इसके रचनाकार कौन है साथियों? तो वो आपके रामदेव जी माने जाते हैं। बात कर सकते हैं साथियों रामदेव जी है जो कि चौबीस बाणिया जो ग्रंथ के रचनाकार माने जाते हैं। उसके बाद में अगर बात करें साथियों तो ये जो कामड़ पंथ के साथियों, जो कामड़िया पंथ है, इसके है जो कि साथियों क्या थे, प्रवर्तक माने जाते हैं। मेघवाल जो जाति के इनके जो भक्त होते हैं साथियों जिन्हें रिखिया कहा जाता है, और मुसलमान जाति के जो भक्त होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, चाइल कहा जाता है। उनके बारे में हम लोगों ने बात कर ली। और साथियों रामदेव जी का साथियों जो रात के अंदर उनका गुणगान किया जाता है, भजन किया गाया जाता है साथियों, तो उनको है जो कि जम्मा कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं साथियों, चलिए तो रामदेव जी के रात्रि भजन को साथियों जम्मा कहा जाता है। रामदेव जी के रात्रि भजन को जम्मा कहा जाता है। रामदेव जी के रात्रि भजन को, रात्रि भजन को क्या कहा जाता है साथियों? जम्मा कहा जाता है। रामदेव जी के रात्रि भजन को जो कि जम्मा कहा जाता है साथियों। उसके बाद में अगर बात करें तो इसके अंदर साथियों रामदेव जी के जो भक्त होते हैं साथियों कामड़िया पंथ के, कामड़िया पंथ के ये प्रवर्तक थे। तो कामड़िया पंथ के साथियों इनके जो भक्ति में जो कामड़ पंथ की जो महिलाएं हैं साथियों एक नृत्य करती है, तेरह ताली नृत्य। जब साथियों रामदेव जी की जो भक्ति के अंदर जब साथियों वो क्या करते हैं, इनका गुणगान करती है, तो तेरह ताली एक नृत्य करते हैं साथियों कामड़िया पंथ की जो महिलाएं। उसके बाद में साथियों जिसमें एक प्रसिद्ध नृत्यांगना भी रही है साथियों मांगीबाई जो प्रतापगढ़ की थी। चलो बात कर लेते हैं साथियों रामदेव जी के साथियों जो ये कामड़िया पंथ के प्रवर्तक थे, कामड़िया पंथ के प्रवर्तक थे, कामड़िया पंथ के प्रवर्तक थे। अब हम बात करें साथियों तो जो कामड़िया पंथ की महिलाएं, कौन साथियों? कामड़िया पंथ की महिलाएं। कामड़िया पंथ में साथियों इनकी जो महिलाएं हैं साथियों जो भक्ति करने वाली, कामड़िया पंथ की जो भक्त महिलाएं, साथियों कौन सा नृत्य करती है? तेरह ताली नृत्य करती है साथियों। कामड़िया पंथ की महिलाएं साथियों इनका जब गुणगान करती है तो वो एक नृत्य करती है साथियों, तेरह ताली नृत्य। कौन सा करती है साथियों? तेरह ताली नृत्य करती है, तेरह ताली नृत्य, जिसमें साथियों एक इनकी एक प्रसिद्ध नृत्यांगना भी रही है साथियों। कामड़िया पंथ के साथियों एक बात कर सकते हैं जो कि साथियों एक कामड़ पंथ के अंदर साथियों तेरह ताली की एक प्रसिद्ध नृत्यांगना भी रही है साथियों। अब हम बात कर सकते हैं जो गायक कलाकार होता है साथियों, जिसको जो साथियों गाना गाता है साथियों उसको गायक कलाकार कहता है, कहा जाता है। और साथियों यहाँ पे हम बात करें तो जो नृत्य करता है उसको नृत्यांगना, साथियों यहाँ पे महिला है तो वो नृत्यांगना हो गई साथियों। क्या बात कर सकते हैं साथियों तेरह ताली के अंदर, तेरह ताली में प्रसिद्ध प्रसिद्ध एक नृत्यांगना है साथियों। क्या नाम है साथियों जिसका? मांगीबाई। क्या नाम है साथियों? मांगीबाई। कहाँ की रहने वाली थी साथियों? प्रतापगढ़ की। तो साथियों जो तेरह ताली नृत्य है साथियों, इसके अंदर अगर हम बात करें तो इसके अंदर साथियों एक तेरह ताली के साथियों एक प्रसिद्ध महिला साथियों जो नृत्यांगना थी साथियों, जो डांस करने वाली, जो नाचने वाली थी साथियों, वो थी आपकी मांगीबाई जो प्रतापगढ़ की थी साथियों। अब हम बात करें साथियों तो कामड़ पंथियों का एक प्रमुख केंद्र जिसको हम कह सकते हैं साथियों, तो वो साथियों था कहाँ पे? पादरला गांव है साथियों पाली के अंदर। इनका जो प्रमुख केंद्र कामड़िया पंथ का प्रमुख केंद्र, कामड़िया पंथ का प्रमुख केंद्र कहाँ पे साथियों? ये पादरला गांव पाली के अंदर है साथियों। ये कहाँ पे साथियों? पादरला गांव पड़ता है साथियों ये पाली में। तो साथियों कामड़ पंथियों का जो प्रमुख केंद्र है साथियों वो कहाँ पे है? पादरला गांव पाली के अंदर साथियों। इसके अलावा अगर हम बात करें साथियों तो आपके जैसलमेर, डीडवाना और इनके अंदर है जो कि साथियों कामड़ पंथी पाए जाते हैं साथियों, बात कर सकते हैं साथियों रहते हैं। इसके अलावा साथियों, इसके अलावा कहाँ पे साथियों? जैसलमेर हो गया, और आपके डीडवाना, यहाँ पे भी साथियों कामड़ पंछी है जो कि साथियों हमें देखने को मिलते हैं साथियों कामड़ पंथ के लोग। अब उसके बाद में हम बात करें साथियों तो हम लोगों ने बात कर ली साथियों, तो इनकी जो रात्रि जो भजन गाए जाते हैं साथियों उनको साथियों क्या कहा जाता है, जम्मा कहा जाता है। और एक इनके साथियों पाबू जी की और रामदेव जी के साथियों फड़ भी लगाई जाती है साथियों, जिसको आपके कामड़ जाति के जो भोपे होते हैं साथियों वो गाते हैं इनकी फड़। रामदेव जी की फड़ को कौन गाते हैं साथियों? चलो रामदेव जी की फड़ की फड़ लगाई जाती है साथियों, फड़ जो बांची जाती है साथियों जिसको हम कह सकते हैं, तो कौन बांचते हैं साथियों? ये कामड़ जाति के भोपे, कामड़ जाति के भोपे। किस वाद्य यंत्र के साथ गाते हैं साथियों? रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ। किसके साथ साथियों? रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ। थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों, रावण हत्ता में कितने तार होते हैं साथियों? कुल नौ तार होते हैं, जिसको साधारण भाषा में साथियों बात करें हमारी भाषा में रेणुथा भी कहा जाता है, रेणुथा। जो साथियों हम ट्रेन में जब जाते हैं तो अपन ने देखा है साथियों एक रेणुथा वाला आता है साथियों, जैसे उसको है जो कि गज से बजाता था। तो इस प्रकार से जो कि मैं अनावश्यक बात इस चैप्टर के अंदर नहीं करूंगा, क्योंकि साथियों हम लोगों ने एक बात कर सकते हैं साथियों तीन घंटे और पंद्रह मिनट का जो एक लगातार वीडियो, एक ही वीडियो के अंदर साथियों जो भी हमारे राजस्थान के जो प्रमुख वाद्य यंत्र साथियों उनके बारे में बात की है, तो आप लोग जा करके है जो कि हमारी प्ले लिस्ट के अंदर देख सकते हैं साथियों, आप है जो कि वहां पर अच्छे से पढ़ पाओगे साथियों। उसके बाद में अगर हम बात करेंगे साथियों तो यहाँ पे थोड़ी मैं लाइट थोड़ी कम कर लेता हूँ, चलो फिर उसके बाद में हम बात करेंगे साथियों तो रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ में रामदेव जी की जो फड़ लगाई जाती है उसको कौन लगाते हैं साथियों? आपके जो कामड़ जाति के जो भोपे होते हैं साथियों वो रामदेव जी की फड़ लगाते हैं साथियों। फिर अगर बात करें साथियों तो इनकी जो पूजा, इनकी जो पूजा साथियों, और एकमात्र ऐसे भी साथियों lok devta है सो जो मूर्ति पूजा के खिलाफ थे, यानी एकमात्र ऐसे भी lok devta साथियों रामदेव जी है जो आपके कवि रहे हैं साथियों। और उसके बाद भी अगर बात करें साथियों तो एकमात्र ऐसे lok devta भी है जो कि साथियों आपके मूर्ति पूजा के खिलाफ थे। रामदेव जी मूर्ति पूजा के खिलाफ थे। इनकी साथियों पगलियां की पूजा की जाती है, इनकी पगलियां की।
पगलियां की पूजा की जाती है। रामदेव जी की बात कर सकते हैं साथियों तो किन की पूजा की जाती है? इनकी है जो कि पगलियों की पूजा की जाती है साथियों। उसके बाद में अगर हम बात करें साथियों तो रामदेव जी है जो कि आपके एकमात्र ऐसे lok devta थे साथियों, हम लोगों ने बात की ली थी जो कि आपके एकमात्र ऐसे lok devta थे साथियों जो कि कवि रहे हैं साथियों, जिन्होंने चौबीस वाणियां एक नामक एक ग्रंथ भी लिखा है साथियों। उसके बाद में अगर बात करें साथियों तो इनका जो मेला वो कब बढ़ता है साथियों, इनका मेला है जो कि कब बढ़ता है, चलिए उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों। अभी हम लोगों ने की थी साथियों बात रामदेव जी का मेला, जी का मेला कहाँ बढ़ता है साथियों? रामदेव जी का मेला कहाँ बढ़ता है? रूणीचा के अंदर। रूणीचा कहाँ साथियों? जैसलमेर में। कहाँ साथियों? जैसलमेर। रूणीचा के अंदर साथियों उनका जो मेला लगता है साथियों कब लगता है ये आपको बता दिया है, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक इनका मेला बढ़ता है रूणीचा जैसलमेर साथियों, जिसको रामदेवरा कहा जाता है साथियों, जिसको रामदेवरा रामदेवरा कहा जाता है। एक रामदेवरा साथियों और भी है, छोटा रामदेवरा जो साथियों आपके गुजरात के अंदर है। एक छोटा रामदेवरा और भी है साथियों जो आपके गुजरात के अंदर है। चलिए उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों। यानी उनके जो और भी साथियों जो प्रमुख स्थल रहे हैं साथियों, उनके अन्य प्रसिद्ध जो मंदिर है साथियों उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं साथियों। तो इनका जो एक प्रमुख साथियों बात कर सकते हैं जो रामदेवरा है साथियों वो तो आपके रूणीचा जैसलमेर के अंदर आ गया। एक छोटा रामदेवरा भी है साथियों, छोटा रामदेवरा ये कहाँ पे साथियों आपके, ये आपके है जो कि साथियों गुजरात के अंदर है। छोटा रामदेवरा साथियों कहाँ पे है? गुजरात के अंदर। फिर अगर बात करें साथियों तो इनका एक मंदिर और भी है साथियों, यानी इनके प्रसिद्ध मंदिर के बारे में थोड़ी बात कर रहे हैं साथियों, प्रसिद्ध मंदिर। तो अब बात करें साथियों तो छोटा जो रामदेवरा है साथियों वो कहाँ पे है? छोटा रामदेवरा कहाँ पे है साथियों आपके गुजरात के अंदर। फिर बात करते हैं साथियों यहाँ पे वो मसूरिया पहाड़ी, मसूरिया में भी इनका मंदिर है साथियों। मसूरिया कहाँ पे है साथियों? ये आपके जोधपुर के अंदर साथियों। मसूरिया में भी एक मंदिर है साथियों उनका जोधपुर में, मसूरिया जोधपुर। फिर बात करते हैं साथियों उनके बाद में, यानी जो रामदेवरा साथियों अगर बात करें तो असली जो रामदेवरा अगर बात कर सकते हैं तो साथियों वो आपके रोणीचा जैसलमेर के अंदर है। और एक छोटा रामदेवरा साथियों कौन सा, चलो इसको यहाँ से अच्छे से देख पा रहे हो आप लोग। छोटा रामदेवरा जो कि साथियों आपके गुजरात के अंदर है। मसूरिया आपके साथियों कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर साथियों। उसके बाद में हम बात करें साथियों तो एक इनका मंदिर है बिठूड़ा, प्रसिद्ध मंदिर है साथियों, बिठूजा मंदिर है जो कि आपके बालोतरा के अंदर है। कौन सा साथियों? बिठूजा। ये मंदिर है जो कि कहाँ पे साथियों? आपके बालोतरा, बालोतरा जिले में है। उसके बाद में अगर बात करें साथियों तो इनका जो बिठूजा हो गया, छोटा रामदेवरा हो गया, एक आपके हो गया साथियों सुरता खेड़ा जो कि आपके चित्तौड़गढ़ में है साथियों। कौन सा साथियों? सुरता खेड़ा, सुरता खेड़ा जो कि साथियों आपके चित्तौड़गढ़ में है। कहाँ पे दोस्तों? चित्तौड़गढ़ में है। उसके बाद में साथियों हम लोग है जो कि आज के सेशन को यहीं पे है जो कि साथियों पूरा करते हैं और फिर मिलते हैं साथियों एक नई वीडियो के साथ में। तो साथियों आप लोगों ने है जो कि हमारी एक क्लास से यहाँ तक है जो कि पूरी देखी है। उसके बाद में साथियों क्या करेंगे, इसको है जो कि अच्छे से ध्यान से आप लोग है जो कि एक बार संपूर्ण अपने मानसिक यानी अपना जो दिमाग है जो कि साथियों संपूर्ण दिमाग इस पे लगा करके आप लोग है जो कि अच्छे से तैयारी कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में साथियों आपको जरूरत पड़ेगी रिविजन की। तो ये जो पूरी पीडीएफ साथियों अन्य भी साथियों कंप्यूटराइज पीडीएफ में मैं बना के साथियों आपको है जो कि हमारा जो टेलीग्राम चैनल है साथियों commando raju marwadi, उसको आप लोग है जो कि साथियों ज्वाइन करके क्या करेंगे साथियों, आप लोग साथियों ये जो भी पीडीएफ है इसको है जो कि डाउनलोड कर पाओगे बिल्कुल निःशुल्क। जो भी क्लासें आज तक हुई है साथियों, जैसे राजस्थान का एकीकरण है और आपके राजस्थान की लोक देवी है, lok devta है साथियों, दुर्ग है और आपके जो भी साथियों बात कर सकते हैं जो वाद्य यंत्र वगैरह साथियों, सारी जो भी क्लासें आज तक ले चुके हैं साथियों, उन सभी की जो पीडीएफ है साथियों आपको हमारा टेलीग्राम चैनल commando raju marwadi पे बिल्कुल निःशुल्क मिल जाएगी साथियों। क्या साथियों? commando raju marwadi पे। तो commando raju marwadi साथियों हमारा टेलीग्राम चैनल है, तो इस पे आपको है जो कि ये संपूर्ण पीडीएफ है जो कि मिल जाएगी साथियों। तो फिर मिलते हैं साथियों एक नया टॉपिक, नई जोश और जुनून के साथ। तब तक के लिए एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। बाय बाय, जय हिंद।